नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Swarmayi Times में दिन भर की बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूं शिवानी शुक्ला। सबसे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। 19 वर्षीय कलाकार ने रथ यात्रा से पहले बनाया 4830 माचिस की तीलियों से रथ। डेटॉल बनेगा स्वस्थ इंडिया ने उत्तर प्रदेश सरकार के सहयोग से डायरिया नेट जीरो किया लॉन्च। सागौन गोला तस्करी करते हुए तीन आरोपियों को वन विभाग की टीम ने पकड़ा। उड़ीसा के पुरी में रहने वाले एक 19 वर्षीय कलाकार शाश्वत रंजन साहू ने रथ यात्रा से पहले माचिस की तीलियों से पवित्र त्रिमूर्ति के तीन छोटे रथ बनाए हैं। आपको बता दें कि शाश्वत ने 4830 माचिस की तीलियों का उपयोग करके इन मूर्तियों और रथ को बनाया, जिसे बनने में तकरीबन 18 दिन लगे। रथों को तोते, घोड़े और अन्य मूर्तियों से सजाया गया है, जो ट्रिनिटी के रथों के अभिन्न अंग हैं। दुनिया की अग्रणी उपभोक्ता स्वास्थ्य और स्वच्छता कंपनी अपने प्रमुख अभियान डेटॉल बनेगा स्वस्थ इंडिया के तहत आज लखनऊ के उत्तर प्रदेश सरकार के समर्थन से डायरिया नेट जीरो को लॉन्च किया गया। अगले तीन वर्षों में यह कार्यक्रम पूरे उत्तर प्रदेश के डायरिया के 26 प्रतिशत बोझ को संबोधित करते हुए सीधे 10 मिलियन लोगों को प्रभावित करेगा। डायरिया नेट जीरो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक, रैकेट दक्षिण एशिया के निदेशक रवि भटनागर समेत और अन्य गणमान्य व्यक्तियों के द्वारा लॉन्च किया गया, जिसका उद्देश्य पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में डायरिया से होने वाली मौतों को हासिल करना है। यह कार्यक्रम उत्तर प्रदेश के तेरह जिलों बहराइच, बुलंदशहर, फिरोजाबाद, गाजीपुर, गोरखपुर, जौनपुर, कुशीनगर, महाराजगंज, मथुरा, मिर्जापुर, मुजफ्फरनगर, श्रावस्ती और सीतापुर में डायरिया की रोकथाम और उपचार के लिए WHO की सात सूत्रीय योजना का पालन करेगा और इस पहल को उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों तक ले जाने का विजन रखा गया है। पिथौरा किशनपुर के फिरतू कटेल जंगल के पास सात नग सागौन गोला तस्करी करते हुए तीन आरोपियों को वन विभाग की टीम ने पकड़ा। ये अपने साथ तकरीबन उनचास हजार रुपए की लकड़ी की तस्करी करके भाग रहे थे, जिस बीच इन्हें पकड़ लिया गया। तीनों आरोपी स्थानीय बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि यह सागौन की लकड़ी बेहद महंगी होती है। इसके पेड़ को बड़े होने में लगभग 30 साल का समय लगता है, जिससे इसकी कीमत और बढ़ जाती है। इसके बावजूद भी क्षेत्र में लगातार सागौन की तस्करी हो रही है। सुरक्षा की जिम्मेदारी वन विभाग के कर्मचारियों और अधिकारियों की है। इसी के साथ एसडीओ यूआर बसंत ने कहा कि आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।